तो समर्थ ईशा और अभी शेक के बीच में जो भी चल रहा है उससे सिफ ओडियन्स ही नहीं बलकि वो कंटेस्टेंस भी कंफ्यूज रहें जो बिग बॉस को बहुत क्लोजली फॉलो करते हैं हम बात कर रहे हैं डेवुलीन भटचार जी की जी हां डेवुलीन एक ऐसी शक्स हैं जो बिग बॉस को लेकि अपने व्यूप पॉइंट्स काफी जादा वोकल करती हैं सोचल मीडिया प डेवुलीन ने ये ट्वीट किया था कि जैसा भी होलकिन उन्हें अभिशेक के लिए काफी जादा बुरा लगा लेकिन अब डेवुलीन का कहना है कि जब उन्होंने वो पूरा एपिसोड देखा कि किस तरह से अभिशेक जो है वो बार-बार कहीं न कहीं इशा के सामने जा खड़े हो रहे हैं अगर समर्त ऊर ईशा बात कर रहा है अपने प्रॉब्लम सौट आउट करने की कोशिश कर रहे हैं तो अभिशेक बार-बार वहां आके उन्हें कह रहे हैं कि आप अपनी प्रॉब्लम सौट आउट कर लीजिए नहीं मेरे और ईशा के बीच में कुछ भी words जो हैं वापस ले रही है उन्हें अभिशेख के लिए बिल्कुल बुरा नहीं लग रहा है कि कही न कहीं ऐसा लग रहा है कि अभिशेख जो कुछ भी कर रहे हैं वो जान मुझ के interfere कर रहे हैं between समर्ट अन इशा लेकिन वो बता ऐसा रहे हैं कि वो बहुत मिचॉली की situation को handle कर रहे हैं डेव लीना ने लिखा कि कहीं न कहीं बाकी लोगों की तरह वो भी confused है कि चल क्या रहा है वला आप हमें जरू बताइए कि आपको समर्ट इश और अभिशेख में से कौन लगता है जैनियन कौन लगता है फेक in the comment section below and for more such updates do subscribe to Glitz Vision USA hi this is Ayushi Khurana and you're watching me on Glitz Vision USA